Hello student, welcome to my YouTube channel R.N Education Foundation. हम आपको एक सीरीज लेकर चल रहे हैं जिसको आप जानते हो सुबह का नाश्ता। सुबह का नाश्ता आपके नंबर के लिए बहुत हेल्थी है, क्योंकि इसको आप देखते रहोगे तो आप बोर्ड पेपर में एग्जाम देने जाओगे तो आपके लिए क्या होगा, ये जो क्वेश्चन होगा वो बहुत यूजफुल होगा। यूजफुल होने से आपका नंबर भी क्या बहुत अच्छा इंक्रीज करेगा। चलिए हम क्वेश्चन को देखते हैं, क्या क्वेश्चन है। फिर एक क्वेश्चन लिखा हुआ है, कह रहा है ए वेक्टर, ए वेक्टर बराबर I cap plus J cap और माइनस टू के कैप, इतना लिखा हुआ है। कह रहा है दिक अनुपात लिखिए और इसकी सहायता से दिक कोसाइन। तो ना तो आपको दिक अनुपात मालूम है ना दिक कोसाइन है, कहीं पढ़े नहीं हो इसीलिए परेशान मत होइएगा। बस जो कॉन्सेप्ट हम बता दे रहे हैं वो कॉन्सेप्ट आप क्वेश्चन ऐसा मिले लगा दीजिए, कभी गलत नहीं होगा। बस कॉन्सेप्ट सीख लीजिए। अगर आपसे कह दिया जाए ऐसे कि ए वेक्टर बराबर ए वन आई कैप और plus B one J cap और ये प्लस सी वन क्या हो जाए के कैप, ये आपको ऐसे मिल जाए तो ये क्या होता है, A one, A one comma B one और कामा सी वन, ये क्या होते हैं, सदिश का, का दिक अनुपात है, दिक अनुपात, अनुपात है। ये आप याद रखिएगा क्या है, दिक अनुपात, यानी A one B one C one क्या है, दिक अनुपात है। अगर इसी का हम निकालें दिक कोसाइन, अगर हमें निकालना हो दिक कोसाइन, दिक कोसाइन, जब दिक कोसाइन निकालते हैं तो हमेशा याद रखना कि ये हो जाएगा ए वन बटे मॉडुलस ए वेक्टर और ये लिख सकते हैं comma A B one, B one बटे मॉडुलस ए वेक्टर और ये हो जाएगा सी वन बटे मॉडुलस ए वेक्टर हो जाएगा। ये इतना हो गया। अब हम A one B one A modulus है तो मॉडुलस बराबर आप लिखना चाहो तो ऐसे निकाल सकते हो। अभी पीछे आपको बताए थे कि सबके गुणा आई के गुणांक का वन ए वन स्क्वायर और प्लस बी वन स्क्वायर और प्लस कितना सी वन स्क्वायर। तो आप ऐसे भी लिख सकते हो कि ए बटे under root A one square और बी वन स्क्वायर, ये हो जाएगा C one square comma B one बटे ये ए वन है बटे हो जाएगा under root A one square और प्लस कितना होगा बी वन स्क्वायर और प्लस कितना सी वन स्क्वायर और कॉमा सी वन बटे under root A one square और प्लस बी वन स्क्वायर और प्लस कितना सी वन स्क्वायर, ये ऐसे हो जाएगा। तो ये हमारे निकालने का तरीका है, तो चाहे इसको फॉलो करो या इसको फॉलो करो, दोनों बात आपके लिए एक ही है। बस आपको क्वेश्चन मिल गया तो आप देखो इसका अगर निकालो ए वेक्टर यानी सदिश सदिश ए वेक्टर का दिक अनुपात, दिक अनुपात बताइए कितना होगा, ये वन हो जाएगा, कामा वन होगा और कितना माइनस टू, आंसर हो गया। फिर पूछ रहा था दिक अनुपात के बाद इसकी सहायता से दिक कोसाइन, तो अगर हम निकालते हैं तो सबसे पहले इसका मॉडुलस ए वेक्टर निकालो, तो मॉडुलस ए वेक्टर निकालो, आई का गुणांक का वन का स्क्वायर और जे का वन का स्क्वायर और माइनस कितना हो जाएगा टू का स्क्वायर। चलिए वन का वर्ग वन होगा प्लस वन, दो दूनी कितना चार और चार दो कितना हो जाएगा रूट सिक्स हो जाएगा, क्योंकि चार एक पांच एक छह। तो आप निकालिए ए वेक्टर का या सदिश लिख दो इसमें, सदिश ए वेक्टर का दिक कोसाइन, दिक कोसाइन कहा जाए या आपसे ऐसे कहा जाए दिक कोज्या, दिक कोज्या दोनों बात एक ही है, आप ध्यान दीजिएगा, दिक कोज्या एक ही चीज करना है। तो आप इनका निकालो दिक कोज्या, तो अभी हमने बताया था ए वन बटे मॉडुलस ए, तो आप निकालो तो फार्मूला क्या दे देगा, ए वन का मान कितना वन और बटे कितना रूट सिक्स, फिर देखो इसका मान वन बाई रूट सिक्स हो जाएगा, फिर माइनस टू बाई कितना रूट सिक्स, क्योंकि ये हमने वैल्यू निकाला है ए वन वेक्टर, तो हमने लिखा था A one B one C one और बटे कितना, तो सबकी वैल्यू भाग करते थे, ऐसे आंसर आ गया। देखो बस ऐसे क्वेश्चन को देखते रहिए और मस्त रहिए। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। वीडियो देख लेंगे। Thank you so much.